हेलो फ्रेंड्स, मैं Hirendra कुमार साहू और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Hirendra tutorial पे। दोस्तों आज हम पढ़ने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ से संबंधित इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो है आपका छत्तीसगढ़ के जो जनजातियों के जो देवता है और जनजातियों से संबंधित, ठीक है, जो राइटर्स है और उसके जो बुक्स उन्होंने क्या-क्या लिखे हैं उन सब के बारे में क्या करेंगे हम आज जो है विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों अभी आपका आने वाला है नेक्स्ट एग्जाम है, ज्येष्ठ संपरीक्षक है, मंडी निरीक्षक है, तो उस उद्देश्य से ये जा जितने भी मैं आपको जो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ वो कहीं ना कहीं वो आ सकते हैं और एसीएफ रेंजर में भी आ सकते हैं, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो चलते हैं दोस्तों क्लास की ओर सीधे। जो जनजातियों से संबंधित पुस्तक में सबसे पहला जो लेखक आता है veriyar alvin, ठीक है, जो veriyar alvin जो लेखक है सबसे इंपॉर्टेंट लेखक है, जिन्होंने चार से पांच पुस्तकें जो है लिखी हुई है, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो बुक है उसका आता है the Muria and their Ghotul. कौन सी बुक है? द मुड़िया एवं देयर घोटुल, इसकी पहली बुक है जो कई एग्जामों में पूछे जा चुके हैं, ठीक है, इसको याद ही रखना, मुड़िया एंड देयर घोटुल। दूसरा जो बुक है आपका द गौर, द गौर नामक पुस्तक किसने लिखी है? veriyar alvin ने लिखी है, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका द अगरिया, क्या है? द अगरिया। चौथा है आपका द बैगास। ये चारों पुस्तक किसने लिखी है? ये चारों पुस्तक लिखा है इन्होंने, veriyar alvin ने लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर आपको याद करने का मैं तरीका जो बताऊं तो आप कुछ नहीं, इसका शॉर्ट ट्रिक ये है, जो मुड़िया है एंड देयर घोटुल है, द गौर है, द गौर से जी याद कर सकते हैं, अगरिया से ए याद कर सकते हैं, बी से क्या कर सकते हैं, baiga, ठीक है, एम जी ए बी या ए बी जी एम, ऐसे करके भी आप क्या कर सकते हैं, ट्रिक बना के याद कर सकते हैं। दूसरा आता है आपका एस सी राय। ये तो पुस्तक अभी जो है क्वेश्चन जो है नेक्स्ट पीएससी में पूछा गया था। एस सी राय ने लिखा है द बिरहोर। द बिरहोर नामक बुक के लेखक कौन है, राइटर कौन है, तो आपको याद रखना है एस सी राय, ठीक है। तीसरा है इंपॉर्टेंट है, वी I am P है, ये आपको याद रखना है, भूलना नहीं है दोस्तों, कई बार पूछा जा चुका है। श्यामाचरण दुबे, ठीक है, जो श्यामाचरण जो दुबे है इन्होंने क्या लिखा है, द कमार। और जो कमार जो janjati कहाँ पाई जाती है, ये जनरली पाई जाती है आपके गरियाबंद क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक है। जो आपका द कम, कमार जो है janjati कहाँ पाई जाती है, आपके गरियाबंद क्षेत्र में पाई जाती है। उसके बाद है देखते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन। जो जॉर्ज जो ग्रियर्सन है, ठीक है, इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है, जॉर्ज ग्रियर्सन लिखा है the Madia gods of Bastar, ठीक है, क्या लिखा है इन्होंने, the god the Madia gods of Bastar लिखा हुआ है। चौथा है आपका पीवी नायक, ठीक है, पीवी नायक, तो इसको पीवी नायक से क्या करते हैं, पीवी भी ऐसे करके भी याद कर सकते हैं। कैसे याद करेंगे, पीवी भी, पीवी नायक से भी से क्या करेगा, भील आपको याद रखना है। पीवी नायक ने कौन सी पुस्तक लिखी है, द भील नामक पुस्तक लिखी है। उसके बाद है आपका लास्ट है दया शंकर नाग। क्या है इसमें, दया शंकर नाग, इन्होंने लिखा है ट्राइबल इकोनॉमी।
क्या लिखा इन्होंने? ट्राइबल इकोनॉमी। किसके ऊपर लिखा है? बैगाओं के ऊपर इन्होंने क्या पुस्तक लिखी है? The tribal economy. तो इस प्रकार हम देख सकते हैं ये जितने जो राइटर है बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है। दोस्तों अभी मैं आप लोग को दो चार जो क्वेश्चन कराऊंगा, इससे आप लोग को जो है डाउट क्या हो जाएंगे, जो क्लियर हो जाएंगे, जो प्रीवियस पीएससी पेपर में किस टाइप से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अब देखते हैं जो जनजातियों के जो देवी देवता है, ठीक है, कौन कौन से उसके प्रमुख देवी देवता हैं। ये तो है ना, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये इतने एग्जाम में आपके पूछे गए हैं, आपको भूलना नहीं है, आपको कंठस्थ यहाँ यहाँ दिमाग में बैठा के रखना है। तो uranv जो janjati है, सबसे पहले देखते हैं वीआईपी है, uranv janjati जो है ये कौन से देवी देवता को मानते हैं प्रमुख रूप से। तो जो uranv janjati है प्रमुख रूप से कौन से देवी को मानते हैं? सरना देवी के मानते हैं, ठीक है। और ये कौन से वृक्ष पे निवास करती है? तो याद रखना ये साल वृक्ष, ठीक है। ये कौन से वृक्ष पे निवास करती है? तो ये साल वृक्ष पे क्या करती है? निवास रखती करती है। दूसरा है आपका korva janjati. तो दोस्तों जो korva janjati है इसके प्रमुख देवता कौन है? खुड़िया रानी। क्या रानी? खुड़िया रानी, है ना। क ख, खुड़िया रानी, korva से खुड़िया रानी, korva से क, खुड़िया से ख, क ख, याद रखना है क्या? क ख, korva की खुड़िया रानी। उसके बाद आपका जो है कंवर janjati, कौन से कंवर janjati के प्रमुख देवी देवता कौन है? ये आपका क्या है? सगरा खंड। क्या है? सगरा खंड, ठीक है। अब आता है baiga janjati, सबसे इंपॉर्टेंट है baiga janjati किस क्षेत्र में पाया जाता है? आपके कवर्धा रीजन में पाया जाता है। और क्या है यहाँ पे आपका? बूढ़ा देव, ठीक है। ब से ब, ऐसे याद रखना है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। दोनों क्या है? ब ब है या बी बी है, ठीक है। baiga से बूढ़ा देव, ठीक है, बूढ़ा देव को अपना जो है इन लोग इष्ट देव मानते हैं। उसके बाद है आपका भतरा, ठीक है, नाम से ही बहुत ही खतरनाक लग रहा है, ठीक है, आप देख सकते हैं भतरा, ठीक है। तो यहाँ पर आप कौन सी देवी को मानते हैं? इन्होंने ये शिकार देवी को मानते हैं, ठीक है दोस्तों, कौन सी देवी को मानते हैं? शिकार देवी को मानते हैं। अब आता है यहाँ पर बिंझवार, विंध्यवासिनी। बिंज, ये जो शब्द आ रहा है बिंज विंध्य, बिंज विंध्य, ठीक है, कैसे याद रखोगे आप? ये बिंज से कैसे याद करोगे? विंध्य, ठीक है, बिंज और विंध्य। उसी प्रकार बी baiga से बूढ़ा देव। तो ये दो चार चीजें हैं जो आपको जो है दिमाग में रख सकते हैं, याद इसको आसानी से कर सकते हैं। अब आता है कमार। जो कमार janjati मैं आपको बताया हूँ ये गरियाबंद क्षेत्र में पाया जाता है। और ये भाई छोटे माई और बड़े माई को अपने क्या मानते हैं? प्रमुख देवी देवता मानते हैं, प्रमुख अपने इष्ट देवता मानते हैं।
ठीक है, लास्ट है आपका जो है मुड़िया जो janjati है, ये क्या करते हैं, ये अंगादेव को अपने प्रमुख देवता के रूप में मानते हैं। इस प्रकार uranv janjati, korva janjati, कंवर janjati, भतरे बहुत इंपॉर्टेंट जो है जनजातियां हैं और उसके प्रमुख जो है देवी देवता है। <coughs> दोस्तों ये एग्जाम में तो पूछे ही गए हैं और मैं इसके जो है क्वेश्चन और करा सकता हूँ। एक आप लिख सकते हैं जो हलबा जो janjati है ये किसको मानते हैं, जो हलबा जो janjati मुख्यतः दंतेवाड़ा ये बस्तर क्षेत्र में निवास करते हैं और जो हलबा janjati है मुख्यतः दंतेश्वरी मैया को अपनी है ना इष्ट देवता देवी मानते हैं, दंतेश्वरी मैया, ठीक है, दंतेश्वरी माता को अपना क्या मानते हैं, ये इष्ट देव मानते हैं। अपन यदि बात करते हैं कि ये जो है अपने परलौकिक शक्ति के रूप में किसको मानते हैं, जो बस्तर के आदिवासी क्षेत्र है या सरगुजा के जो आदिवासी क्षेत्र है अपने परलौकिक एक अलग शक्ति के रूप में क्या करते हैं, किसी को मानते हैं दिव्य शक्ति को, जिसको क्या नाम से जाना जाता है, बोंगा देव के नाम से जाना जाता है। क्या होता है, एक परलौकिक शक्ति होती है, ठीक है, परलौकिक शक्ति एक अलग शक्ति है, है ना। ये जो आदिवासी है वो किसको मानते हैं, अपने बोंगा देव को मानते हैं, ये याद रखना है प्रमुख रूप से, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आया है दोस्तों, जो पीएससी जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन में उसमें अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन जो है पूछ देते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं <clears throat> ये जो मुड़िया जो अंगादेव है, अंगादेव क्वेश्चन ये आया है कि अंगादेव किसका बना होता है, है ना, अंगादेव किसका बना होता है, तो याद रखना है दोस्तों अंगा देवता किसका बना होता है, तो अंगा देवता जो बना होता है वो काष्ठ का बना होता है। किसका बना होता है, काष्ठ या लकड़ी का बना होता है, ठीक है, किसका बना होता है, काष्ठ या लकड़ी का बना होता है। ये प्रीवियस एग्जाम में आपके आ चुका है। और बताना चाहूँगा कोंडा गांव, एक क्वेश्चन एक और आया है, जो कोंडा गांव क्षेत्र में मुड़िया janjati के देवता कौन से हैं, तो आप देख सकते हैं कोंडा गांव क्षेत्र में मुड़िया janjati, अब भाई कोंडा गांव और बस्तर और नारायणपुर में तो मुड़िया janjati निवास करती है, तो उसके प्रमुख देवता कौन है, ये आपके अंगा देवता हैं। कुछ भी पूछ सकता है आपको, मतलब क्षेत्र वाइज भी पूछ सकता है। तो क्वेश्चन ये आया हुआ है अभी पीएससी में, ठीक है, आरडीए में आया हुआ है 2014 के एग्जाम में कि मुड़िया जो है जनरली कोंडा गांव के जो मुड़िया है उसके प्रमुख देवता कौन है, तो आपको याद रखना है अंगा देवता है, ठीक है। इसी प्रकार जो है छत्तीसगढ़ की जो baiga आदिवासी है कौन सी पेड़ की पूजा करते हैं, ठीक है, जो छत्तीसगढ़ के जो baiga जो janjati है, यहाँ देख रहे हैं baiga janjati के प्रमुख देवता कौन है, बूढ़ा देव है। तो ये मुख्य रूप से कौन से वृक्ष की पूजा करते हैं, तो ये जो इनके जो पूजा जो करते हैं ये करते हैं साल वृक्ष। कौन से वृक्ष जो है, साल वृक्ष की क्या करते हैं, ये पूजा करते हैं। और साल वृक्ष को इंग्लिश में क्या कहा, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, सोरिया रोबोस्टा। क्या नाम है इसका, सोरिया रोबोस्टा। क्या है इसका? और साइंटिफिक नेम जो है इसका सोरिया रोबोस्टा है। तो क्या है, दो चीज, baiga से बूढ़ा देव और कौन से वृक्ष की पूजा करते हैं, साल वृक्ष की पूजा करते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन आया है अभी बताया कि कौन सी जनजाति दंतेश्वरी मैया को मुख्य रूप से अपने इष्ट देवता मानते हैं। तो कौन सी जनजाति है यहाँ पे, हल्बा जनजाति है जो दंतेश्वरी मैया को कौन, दंतेश्वरी मैया को अपने प्रमुख इष्ट देवता या देवी देवता जो है मानते हैं। ठीक है, क्वेश्चन ये आया है कि कौन सी जनजाति देवता के रूप में पृथ्वी देवी की पूजा करते हैं। ठीक है, ऐसी कौन सी जनजाति है जो है ना, कौन सी जनजाति है, लिख देता हूं मैं, कौन सी जनजाति पृथ्वी देवता के रूप में पूजा करती है। तो आपका पास ऑप्शन था, ये है आपका डोरला, पहला ऑप्शन है डोरला, दूसरा है ध्रुव, तीसरा है बाइसन हार्न और चौथा है गोड़। तो आपको याद रखना है, ठीक है, कौन सी जनजाति पृथ्वी को अपने देवता के रूप में पूजती है, तो ये बाइसन हार्न मारिया। क्या है आपका, बाइसन हार्न मारिया। ये जो जनजाति है, जो बाइसन हार्न मारिया जो जनजाति है, ये पृथ्वी देवता के, पृथ्वी को अपने देवता के रूप में क्या करती है, ये पूजा करती है, मतलब उसको अपने इष्ट देवता मानती है। uranv जो जनजाति है, ठीक है, ये जो uranv जो क्वेश्चन और आया है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। uranv जो जन, uranv जो है जनजाति पूजा करने वाले प्रमुख देवता के नाम क्या है। ठीक है, uranv जो जनजाति है इसके प्रमुख देवता क्या है, तो ये तो सरना देवी है ही, ठीक है, सरना देवी तो है ही, लेकिन इसमें ऑप्शन क्या है आपका, है ना, चार ऑप्शन है आपका, सिंगा बोंगा, बुधा देव, ठीक है, धर्मेश और ठकुरानी माता। ठीक है, तो याद रखना है ये जो इसके जो है धर्मेश, भाई ये जो धर्मेश है ये डीआईडी के नहीं है धर्मेश, ठीक है, <laughs> धर्मेश अलग है, उसके भगवान का नाम है, ठीक है, ये उसके भगवान का नाम है, ये याद रखना है आपको। जो uranv जनजाति है सरना देवी तो पूजा करती है और धर्मेश जो है उसके इष्ट देवता का नाम है। ये क्वेश्चन भी आपके पीएससी में जो है पूछा जा चुका है। एक क्वेश्चन और आया है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, baiga जनजाति के द्वारा इनमें से किस नदी को बूढ़ी माँ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, baiga जो जनजाति है बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड आपको अच्छे से पढ़ना है। आपको जो बुक्स उसके baiga जनजाति ये मुख्य रूप से जो है गोदना गोदनाने में क्या होती है, प्रिय होती है, और कहाँ पे माँ गोदना गोदवाती है, तो जरा ये क्वेश्चन अभी पीएससी में आया था, ये क्वेश्चन ये अपने सर पे गोदना क्या होती है, गोदवाती है। ठीक है, तो अभी एक ये क्वेश्चन है कि baiga जनजाति किस नदी को बूढ़ी माँ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो याद रखना बी से, सब बी से, तो ये बुधनेर, क्या है? बुधनेर। किस नदी को बूढ़ी माँ, बूढ़ी देवी के नाम से जाना जाता है? तो जो बुधनेर नदी है उसको बूढ़ी माँ के नाम से जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन और आया है, छत्तीसगढ़ का बहुउद्देशीय वृक्ष जिसका उपयोग घरों में होता होता है, घरों में उपयोग होता है और वाणिज्यिक मूल्य भी होता है, और यह विशेष रूप से अपने फूलों के लिए जनजाति संस्कृति में बहुत महत्व रखता है। यह वृक्ष कौन सी है? तो ऑप्शन में था आपके पास नीम, शाल, महुआ, होलोंग। तो आप जानते हैं जनरली जो बस्तर के जो आदिवासी मुख्य रूप से उसका जो जीवन होता है, जो गर्मी के दिन में जो महुआ के फूल से क्या पे निकलता है महुआ, और जो महुआ जो है इनके लिए रूप से मुख्य रूप से लघु वनोपज है, जो क्या करते हैं मार्केट में आज के रेट में शायद तीस रुपये इसका पर किलोग्राम इसका रेट है। ठीक है, तो ये उसके जीवन में महत्वपूर्ण मतलब वो निभाते हैं, पैसे का लिए आदान प्रदान होता है, महुआ से उन लोग की ज़िंदगी चलती है। ठीक है, तो आज के क्लास में हम देखे हैं यहाँ पर मुख्य रूप से जनजातियों से संबंधित जो पुस्तक है, लेखक है, बिल्कुल आप ये वीडियो देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा क्या कीजिए इसको और दिमाग में बैठाइए। ठीक है, तो ये हो गया। और जनजाति को जो देवता है ये आपको ध्यान रखना है, याद रखना है, आप है ना भूले मत, बार बार वीडियो को देखते रहिए और प्लीज़ मेरे वीडियो में बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए ताकि आपको मैं नए वीडियो जो है टाइम टू टाइम जो है देते रहूं और आपको जो है C G P S C C G Vyapam से क्या करते रहूं, अपडेट करते रहूं। Thank you दोस्तों।